तो कुछ दिनों के बाद आप देखेंगे कि आपके Views जो हैं वो पहले से ज़्यादा आने लगे हैं। दो तीन Views की जो आपकी प्रॉब्लम है वो हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगी।
हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel जिसका नाम है vikas31tech। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक क्रिएटर हैं, आप एक यूट्यूबर हैं और काफ़ी समय से YouTube पर काम कर रहे हैं, आप अपनी खुद की ओरिजिनल वीडियो बना रहे हैं, खुद मेहनत करते हैं, वीडियो बनाते हैं और उसे YouTube पर अपलोड करते हैं, लेकिन अभी तक आपको जो आपकी वीडियो के ऊपर Views हैं वो ज़्यादा नहीं आ पा रहे हैं, आपकी वीडियो वायरल नहीं हो रही है, आपकी वीडियो पर दो तीन Views ही आ रहे हैं और आप काफ़ी ज़्यादा परेशान हो गए हैं कि मैं तो खुद का कॉन्टेंट बना रहा हूँ, खुद का ही मेरा सारा ओरिजिनल कंटेंट है, मेहनत कर रहा हूँ, लेकिन फिर भी मेरी वीडियोस के ऊपर Views नहीं आ रहे हैं और आप सोचने लगते हैं कि इस प्रॉब्लम को मैं कैसे सोल्व करूँ, इसका क्या सॉल्यूशन है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा नया तरीका बताने वाला हूँ, एक ऐसी नई ट्रिक बताने वाला हूँ जिसको आप अगर अपनी वीडियोस में यूज़ करेंगे तो जो आपकी वीडियोस हैं वो जल्दी से जल्दी वायरल भी होंगी और आपको उस पर अच्छे खासे Views भी देखने को मिलेंगे। मतलब आपके वीडियो के ऊपर Views जो हैं वो भर भर के आएंगे। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, इसमें सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि आप कैसे वीडियो को अपलोड करते होंगे। आप सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन से यूट्यूब की एप्लीकेशन के अंदर जाते होंगे और वहां से आप किसी भी वीडियो को प्राइवेट करके या अनलिस्टेड करके अपलोड कर देते होंगे। उसके बाद आप वाई टी स्टूडियो के अंदर आते होंगे, उसे ओपन करते होंगे और जो आपने वीडियो अभी डाली है, इसमें अपलोड की है, उसमें आप उस वीडियो पे क्लिक करते होंगे और उसके बाद यहाँ पे पेंसिल आइकन पे क्लिक करते होंगे और उसमें एडिट करते होंगे। यहाँ पे आप एक अच्छा सा टाइटल लगाते होंगे और नीचे डिस्क्रिप्शन लिखते होंगे। यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में आप सारी डिटेल देते होंगे उसकी। उसके बाद यहाँ पे विजिबिलिटी होती है, या आप अनलिस्टेड या प्राइवेट करके रखते होंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप ऑडियंस जो है ये सिलेक्ट करते होंगे, मेड फॉर किड्स है या not made for kids है। उसके बाद आप नीचे यहाँ पे मोर ऑप्शन में टैग्स का ऑप्शन है, यहाँ से आप इसके अंदर वीडियो के अंदर जो भी टैग्स आप लगाने चाहते हैं अपनी वीडियो से रिलेटेड, वो आप यहाँ पे टाइप करके लिख देते होंगे। तो इस तरीके से आप अपनी वीडियो को अपलोड करते होंगे यूट्यूब के ऊपर, अपनी यूट्यूब वीडियो पे। और इस तरीके से ऐसे करने से आपको Views नहीं मिल रहे होंगे। तो मैं आपको एक बहुत ही अच्छा तरीका बताने वाला हूँ। तो उसके लिए मैं आपको अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर लेके चलता हूँ, वहाँ पर स्क्रीन बड़ी है, आपको अच्छे से समझ में आएगा।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने एक वीडियो ओपन की हुई है, जिस वीडियो पे आप देख सकते हैं मेरे जो लाइफ टाइम इसके Views हैं वो जो आपके Views हैं यहाँ पे 61,000 से ज़्यादा है। और यहाँ पे आप वॉच टाइम भी देख सकते हैं कितना ज़्यादा मुझे मिला है और इससे दो सौ बासठ सब्सक्राइबर से ज़्यादा मुझे इससे मिले हैं और इससे जो रिवेन्यू जनरेट किया है वो अप्रोक्स चालीस डॉलर के आसपास है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। और यहाँ पे जो इससे Views आ रहे हैं लास्ट 48 आवर्स में 267 है, मतलब इस वीडियो पे अभी भी Views आ रहे हैं। और अगर मैं आपको इसकी रीच दिखाऊं तो मैं रीच पे क्लिक करके आपको यहाँ पे दिखाता हूँ नीचे आके, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो यूट्यूब सर्च से मुझे जो Views मिले हैं वो 81.6% मुझे यूट्यूब सर्च से मिले हैं और मुझे सजेस्टेड वीडियो से भी मिले हैं, मतलब सजेशन से भी मुझे Views मिले हैं, जो रिकमेंडेशन होता है दूसरी वीडियो के नीचे सजेस्ट में आती है वहाँ से भी मुझे Views मिले हैं। तो आप देख सकते हैं ये जेन्युइन Views हैं जो यूट्यूब सर्च से मुझे मिले हैं। यूट्यूब जो आप वीडियो डालते हैं यूट्यूब पर, जो लोग ऊपर सर्च करते हैं टॉपिक को, उस टॉपिक से मुझे मिले हैं। तो इस तरीके से आपके Views भी बढ़ सकते हैं। और उसके लिए आपको क्या करना है, मैं आपको एक अब वो नई ट्रिक बताने वाला हूं, तो ट्रिक को ध्यान से देखना है आपको। आपको youtube.com के ऊपर आ जाना है, ठीक है। मैंने ये ओपन किया हुआ है और यहाँ पे आपको जो भी आपका टाइटल है, जो टॉपिक है, जिस टॉपिक पे आपने वीडियो बनाई है, उस टॉपिक को आपको यहाँ पे लिखना है, उस टाइटल को। जैसे मैं यहाँ पे लिखूं YouTube पर, YouTube video par views kaise badhaye, ठीक है, ये आपका मान लीजिए टॉपिक है। तो आप देख सकते हैं मैंने YouTube video पर Views इतना ही लिखा है और इसमें आपके सामने काफ़ी सारे यहाँ पे टाइटल्स ऑटोमेटिक आ गए हैं। YouTube video पर Views kaise badhaye, YouTube video पर Views नहीं आते, YouTube video पर Views kaise लाएं, YouTube video पर Views kaise badhaye। आप देख सकते हैं यहाँ पे कितने सारे आपके सामने आ गए हैं। तो आपको एक एक करके इन सबको कॉपी करना है। कॉपी करने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले तो इस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। तो उसके बाद आपको यहाँ पे इसे कंट्रोल सी से कॉपी कर लेना है और इसे आपको नोटपैड के अंदर यहाँ पे कॉपी कर देना है। उसके बाद एंटर कर देना है। ये आपका एक टैग बन गया। उसके बाद आपको यहाँ पे दोबारा यहाँ तक लिखना है YouTube पर Views, ठीक है। उसके बाद फिर से वो सारे ऑप्शन आ जाएंगे। उसके बाद आपको सेकंड वाले पे क्लिक करना है और इसको आपको कॉपी कर लेना है। ये आपका दूसरा टैग बन जाएगा। तो इसको यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे एंटर कर देंगे और यहाँ पे फिर आपको फिर से Views तक रहने देना है, YouTube video पर Views। उसके बाद यहाँ पे थर्ड वाले ऑप्शन को कॉपी कर लेना है, ठीक है, कंट्रोल ए कंट्रोल सी और यहाँ पे कंट्रोल we से आप पेस्ट कर सकते हैं। उसके बाद ऐसे ही आपको फोर्थ नंबर पे जितने आप टैग्स डालेंगे अपनी वीडियो में वो यहाँ से आपको लेने हैं, ठीक है। YouTube video पर Views kaise लाएं तक हो गया था। YouTube video पर Views kaise badhaye, इस वाले जो टैग है इसको हमें यहाँ से कॉपी कर लेना है कंट्रोल सी से और यहाँ पे हम कंट्रोल we पे क्लिक करेंगे, ठीक है। चार टैग हो गए। इसी तरीके से हमें सारे टैग्स को यहाँ पे कॉपी कर लेना है। तो इस तरीके से आप YouTube video पर Views वाले ये सारे टैग्स को कॉपी कर लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे दूसरे तरीके से भी लिख सकते हैं कि Views kaise badhaye। आप देख सकते हैं Views kaise badhaye, इस वाले टैग को हम कॉपी कर लेंगे, Views kaise badhaye, इसमें कंट्रोल ए कंट्रोल सी और उसके बाद नोटपैड के अंदर आके कंट्रोल we, इस तरीके से हम यहाँ से कॉपी कर लेंगे और इसमें ही दोबारा हम लिख सकते हैं views kaise badhaye YouTube पर, ये आ गया यहाँ पे, ठीक है, इसको भी कॉपी कर लेंगे। तो इससे रिलेटेड आपके टॉपिक से रिलेटेड जितने भी यहाँ पे आ रहे हैं वो सब आपको कॉपी कर लेने हैं नोटपैड के अंदर अलग से। और जब आप अपनी वाईटी स्टूडियो में जाके वीडियोस को एडिट करते हैं तो यहाँ से आपको इन टैग्स को एक एक करके कॉपी करके वहाँ पे डालते जाना है। जो आपके वाईटी स्टूडियो में जहाँ टैग्स का जो आप एडिट करते हैं वीडियो के अंदर, वहां से आपको उसे वहां पे डालते जाना है। और इस तरीके से आप अपनी वीडियो में अच्छे टैग्स लगा सकते हैं। इन टैग्स के लगाने से क्या होगा कि आपकी वीडियो रैंक करेगी, सर्च में भी आएगी और सजेशन में भी जाएगी, जिससे आपकी वीडियो पे जो Views है वो तेजी से बढ़ने लगेंगे। आप एक बार इस ट्रिक को ट्राई करके देखें और आपके Views आपको ज़रूर बढ़ते हुए दिखाई देंगे। और आपको कंटिन्यू इस ट्रिक को करना है, आपको ये नहीं सोचना कि मैंने एक वीडियो में ट्राई किया और नहीं बढ़े तो आप ये सोचेंगे कि नहीं ये ट्रिक वर्क नहीं करती। आपको कंटिन्यू अपनी सारी वीडियोस में इसी ट्रिक को फॉलो करना है। तो कुछ दिनों के बाद आप देखेंगे कि आपके Views जो हैं वो पहले से ज़्यादा आने लगे हैं। दो तीन Views की जो आपकी प्रॉब्लम है वो हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगी।
तो फ्रेंड्स, आप अपनी वीडियोस पे इस तरीके को यूज़ करके देखें और उसके बाद आप खुद ही देखेंगे कि आपकी वीडियो के ऊपर जो Views हैं वो बढ़ने लगे हैं, आपकी दो तीन Views की जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो गई है। अगर फिर भी इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.